Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आज मैं आपके साथ ये वाला राखी मेकअप लुक शेयर करने वाली हूँ। इसमें मैंने सबसे पहले टोनर लगाया मूडी का, फिर मैंने लॉरियल पेरिस का ये सीरम अप्लाई कर लिया है। नेक्स्ट मैंने ये डर्मा को का मॉइस्चराइज़र अप्लाई करा है। ये फाइव परसेंट प्रोपलीन वाला ऑयल फ्री मॉइस्चराइज़र है। फिर फॉक्सटेल का मैंने यहाँ पर सनस्क्रीन अप्लाई कर लिया है। नेक्स्ट अब मैं यहाँ पर लिप बाम अप्लाई कर रही हूँ। ये वाली जूडियो की लिप बाम है। नेक्स्ट अब मैंने ये इनसाइट का पोर मिनिमाइज़र प्राइमर लिया है, इसको अपने फेस पर अप्लाई कर लूँगी। इस ये मेरे फेस को एकदम स्मूथ बना देगा। फिर इसके बाद मैं फाउंडेशन अप्लाई करूँगी। ये मामा अर्थ की फाउंडेशन है, इसको मैं अपने फुल फेस पर अप्लाई कर लूँगी। ये ब्रश जिसके साथ मैं अप्लाई कर रही हूँ ये स्विस ब्यूटी का ब्रश है। ये बहुत ही अच्छा ब्रश है, एकदम डेंस ब्रश है। इसके साथ फाउंडेशन, कंसीलर सब कुछ मैं इजीली ब्लेंड कर लेती हूँ, बिल्कुल भी हार्श लाइंस नज़र नहीं आती हैं। इसके बाद मैं अप्लाई कर रही हूँ ये कंसीलर है मेबलिन फिटमी का। नेक्स्ट अब मैं कॉम्पैक्ट अप्लाई कर रही हूँ, ये भी मेबलिन फिटमी का ही कॉम्पैक्ट है, बहुत अच्छा कॉम्पैक्ट है। नेक्स्ट अब मैं आईब्रोज़ को अपने फिल इन करूँगी। आईब्रोज़ के लिए मैं ये न्यू प्रोडक्ट यूज़ कर रही हूँ। ये स्विस ब्यूटी की मैंने आईब्रो पेंसिल मंगवाई थी। मैंने ये वाली जब पेंसिल मंगवाई थी तो मुझे इससे एज सच कुछ उम्मीद नहीं थी ज़्यादा, लेकिन ये मेरी उम्मीद से बढ़कर निकली। ये बहुत अच्छे से आईब्राउज़ की शेप को अच्छे से फिल इन कर देती है, बिल्कुल भी ओवर नहीं लगते हैं, इसके साथ नेचुरल लगते हैं। ये मैंने ब्यूटी ग्लेस की जो आई शेडो पैलेट मंगवाई थी उसमें से मैंने एक रस्टी सा कलर, ऑरेंजिश सा कलर लेकर के अपनी फुल क्रीज को बिल्डअप कर लिया है। फिर उसके बाद मेरे सूट में टू कलर के शेड्स ज़्यादा थे, एक ग्रेइश सा कलर था, स्काई ग्रेइश, और दूसरा वाला पिंकिश। तो मैंने दोनों को ही प्लेस कर लिया है, हाफ आईलिड पर पिंक और हाफ पर इस तरह से ग्रेइश। तो उसके बाद मैं आईलाइनर अप्लाई कर लूँगी। आईलाइनर के लिए ये मैं मेबलिन का आईलाइनर अप्लाई कर रही हूँ। इसके साथ बहुत अच्छे से आईलाइनर लग जाता है, बिल्कुल पतला सा आईलाइनर मैं ड्रॉ करूँगी। ये मैंने काजल लिया है, ये ब्राउन काजल है माई ग्लैम का। इसके साथ मैं अपनी लोअर वाटर लाइन और अपर वाटर लाइन दोनों को फिल कर लूँगी। उसके बाद मैं ये जो ऑरेंजिश सा शेड मैंने ऊपर क्रीज पर बिल्डअप किया था उसके साथ अपनी लोअर वाटर लाइन को हल्का हल्का टच दूंगी, एक स्मज कर लूँगी। नेक्स्ट मैं मेबलिन का ये वाला मस्कारा अप्लाई कर रही हूँ। ये जो मस्कारा है ये अफोर्डेबल भी है और अच्छा भी है, आपकी लैशेस को बहुत अच्छे से लेंथनिंग भी प्रोवाइड कर देता है और थिकनेस भी। आप देख सकते हैं डिफरेंस आपके सामने है। फिर मैंने अपनी मार्स की ये फैंटेसी फेस पैलेट है, इसमें से ब्लश अप्लाई कर लिया है और इसी पैलेट में एक शिमर शेड भी दिया गया है जो कि रोज़ गोल्ड सा कलर है। उसके साथ मैं हाइलाइटर अप्लाई कर लूँगी अपनी चीक्स पर, नोज़ पर, नीचे चिन एरिया पर, फोरहेड पर, क्यूपिड्स बो पर और अपने आईब्राउज के नीचे, जहाँ जहाँ भी हाइलाइटर हम लगाते हैं। फिर मैं इसी पैलेट्स में से कॉन्टोर अप्लाई कर लूँगी, हल्का हल्का, बहुत ज़्यादा नहीं। नोज़ को ज़्यादा करूँगी थोड़ा सा, क्योंकि नोज़ को थोड़ा सा पतला दिखाना है, मोटा हो गया है। तो फिर उसके बाद मैं कॉन्टोरिंग के बाद नेक्स्ट अपने बेस को अच्छे से सेट करूँगी। ये एन वाई बे का सेटिंग स्प्रे है, ड्यूई फिनिश वाला। ये मैं माई ग्लैम की जो लिपस्टिक है मनीष मल्होत्रा की, ये मेस विद मी शेड है, ये मैं अप्लाई कर रही हूँ। इसको मैं थोड़ा सा ग्लॉसी इफ़ेक्ट दूंगी क्योंकि ये मैट लिपस्टिक है। आजकल ग्लॉसी लिप्स बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में है। तो ये मैं एम कैफीन का लिप ऑयल मंगवाया है मैंने, पीएच लेवल वाला जो होता है, कलर चेंजिंग वाला, ये अप्लाई कर लिया है। नेक्स्ट अब मैं जो भी ज्वेलरी वगैरह पहन रही हूँ ये सारी ही मैंने मीशो से ली हुई है, ऑनलाइन ही बाय करी थी कुछ टाइम पहले। आ, मेरे को शादी के लिए पिंक आउटफिट के साथ चाहिए थी, तो इस तरह से मैंने सारी ज्वेलरी जो है वही डाल ली है, बहुत अच्छे से जा रही थी इसके साथ। तो अब मैंने यहाँ पर बिंदी लगा ली है एक छोटी सी ब्लैक कलर की, और मैं अपना हेयर स्टाइल जो है वो हमेशा की तरह सिंपल ही रखने वाली हूँ क्योंकि तो ये रहा फाइनल लुक। कैसा लगा मुझे बताइएगा ज़रूर। Bye bye, take care, love you.